अगर कोई पीपल के व्रक्षि के नीचे किसी संत सन्यासी का पूजन करता है तो उसे पिपलेश्वर महादेव की क्रपा प्राप्त होती है पीपल के व्रक्षि के नीचे कोई शिवलिंगी स्थापित करता है तो उसे पिपलेश्वर महादेव की क्रपा प्राप्त होती है आपके माता पिता का रिण आप चुका नहीं पाए हैं तो एक पीपल के व्रक्षि की स्थापना करके उसके नीचे शिवलिंग इस्थापित करें आपके माता पिता आपके पित्रों को उससे बहुत शान्ती प्राप्तो होती है ऐसी पिपलेश्वर महादेव की महिमा है बोल ये पिपलेश्वर महादेव की पीपल के पीड़ को कभी काटना या कट्वाना नहीं चाहिए अगर कोई पीपल के पेड़ को काटना है या कट्वाता है तो उसे पित्र दोस लगता है उसे कही न कही परिवार की अनंद असांती का सामना करना पड़ता है